नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी आज से चलने से इसकी उपचार के बारे में आज का इस्तमाल आप किसी ना किसी तरफ करते होंगे चाहे तो खाना बनाने के लिए हो या फिर किसी अन्य काम के लिए पर कई बार आपके साथ काम करते करते हमारे खास और पैस चल जाते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी होम रेमेडी बताऊंगी जिससे आप आज से जलने के बाद उसे तुरण ठीक कर सकते हैं उपाय नमबर एग नमत में फोड़ा पानी डाल कर उसे काढ़ा बना ले और स्पेश को चली हुई जगब पर लगाएं इससे फपोले नहीं पढ़ते और भाव भी जल्दी भर जाता है दूसरा उपाय है जली हुई जगब पर तुरण आलू को काड़ कर लगाने से जलन ठीक हो जाती है और फपोले भी नहीं बनती है तीसरा उपाय है प्यास के दस को जली हुई जगब पर लगाने से आपको जलन से नहीं होती और आपका खाओ जल्दी भी भर जाता है चौत्वा उपाय है कि लियाटे को जली हुई जगा पर लगाने से जलन कम हो जाती है और छाले भी नहीं पढ़ते है पांच्वा उपाय है सरसो का तेल जली हुई जगह पर सरसो का दे लगाने से जलन और छाले नहीं होते है छटा उपाय है तेसी भी को जली हुई जगह पर लगाने से भी आराम बिलता है साथमा उपाय है फल्दी को पानी में मिला ले और उसे बार बार जली हुई जगह पर लगाए इसे चले हुई तवचा ठी हो जाएगी आठवा उपाय है क्रिसलीन को चले हुई अस्थान पर लगाने से दर्द और छारों में आरा मिलता है तो आज की इस वीडियो में हमने जाना आग से जल जाने पर इसका घरे लूपचार तो आप भी इस उचार को जरूरत पढ़ने पर इसमाल कर सकती है